दोस्तों मैं इंद्रेश अपने यूटूब चैनल इंद्रेश जिसक्लासेस में आप सभी का स्वागत करता हूँ तो दोस्तों आज हम लोग क्या देखेंगे जो हमारी वीडियो की रिजिनिंग के लिए हमारी क्लास चल लए थी उस क्लास को लोग क्या करतने जा रहे हैं रिजिनिंग की जो क्लास चल लए थी उस क्लास को मोग बहुत ही महात्तोर पूर्ण इसमें को लोग देखते हैं जो सभी क्या आए हुए कोस्ट ने उन्हीं को लोग यूपी-tripal-a-s-ee में यूपी-tripal-a-s-ee में ये सभी क्या किया गये हैं पूछे हुए पूछे हुए question है पूछे हुए question है ठीक है पूछे हुए PYK है ठीक है previous year question है तो इन सभी question को इतना बहतरीन ढंग से देखे जाएए कि वहाँ आपके reasoning में 50 में से कम से कम आप जो है 48 49 49 के आसपास रहें ठीक है अगर अच्छे से practice कर लिए तो ठीक है अराम से हो जाएंगी ठीक है चलिए start करते हैं देखिए पहला question क्या कर रहा है कर रहा है कि निमलिखित कथनों में से पढ़ें और जवाब दें निमलिखित में से कौन सा तरक मजबूत है तरक वाली question है ठीक इनको पढ़ना और जवाब देना ठीक आप पढ़िए और कथन क्य कर रहा है कि क्या एक कथन है हमारा ठीक कथन है क्या अभ्यास एक आदमी को निपुड बनाता है क्या अभ्यास तो तरक हां आउसरवादी हर मौके का फायदा उठाते हैं यह तो आउसरवादी की बात ही नहीं हो रही तो आउसरवादी की बात कहां से आ गई भाई आउसरव कुछ लोग सायत, कुछ लोग ही सीखते हैं, जो अभ्यास करेगा, सभी लोग सीखेंगे, तो ए भी हमारा क्या है, गलत हुआ, ए भी गलत हुआ, और ए भी, तो ना तु तरक फर्ष्ट और ना ही तरक सेकेंड हमारा इसमें क्या है, मजबूत है, इसी तरह के कोश्चन आते है बहुत टफ नहीं आते हैं, ठीक, आराम से आप कर ले जाएंगे, आप चलिए बताइए, कोश्चन आमबर 72 देखिए, 72 क्या कर रहा है, 72 कर रहा है, निम लिखित में से कौन सा आरेक परिवार, ठीक, परिवार, परिवार, और परिवार, पिता और माता-पिता, तो माता-प करकें, देखिए, आप एक किस आपसन में दिया गया, आपके, A, B, C, D, या किस में दिया गया, बताई, ति हमारा क्या है, एक पार्ट हमारा इसका राइट हो जागा, समझ में आया की नहीं ये बताई, माता-पिता, माता-पिता, मतलब फैमिली से आती है, और पिता भी नहीं होगा, ठीक, तो हमारा A पार्ट क्या हो जागा, राइट हो जागा, चली, question number आप बताएंगे कहुं सा, question number आप बताएंगे आप, 73, बताएं, question number 73, क्या कर रहा है, question number 73, देखिए क्या रहा है, कि A, N, A, N, है, ठीक है, मैं इसको छोटा करूँगा, क्योंकि आप मुझ फिर N है, फिर E कितना है, O है, फिर U है, फिर U के बाद फिर N है, फिर C है, फिर E है, फिर इसके जश्ट वगल में क्या है, A बना क्या रहा है, B, B बन रहा है, M बन रहा है, ठीक है, फिर V बन रहा है, फिर M बन रहा है, फिर M बन रहा है, फिर M बन रहा है, फिर क्या बन रह से यह सभी है यस यू Jeśli थीजा है यस यू डबल रैने और पर फिर अले फिर के बात फिर एकतंShot एक और धिर अब आ पंदरा होता है, यू का कितना होता है, 21 होता है, याद नहीं रहेगा, तो एक भी नहीं कर पाएंगे, ठीक, 14 होगा, 3 होगा, 5 होगा, सारे याद होनी चीए, एक कितना होता है, 2 होता है, एक कितना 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 होत जा रहे हैं भी तो कितना हुआ प्लस वन होगा देखिए बन से टू गए तो प्लस वन हुगा फिर एज़ए और कितना ऊता है चौज़धा से आप कहां जा प्लस 1-1 चला 21 से फिर फिर आप 22 भी गए तो कितना हुगा फिर 14 के बाद आप माइनस जाएंगे कितना जाएंगे 13 थिक है फिर ये कही हो जागा तिक इसमें भी सुटहें फिर आप ऐसे कर सकते हैं इसमें कहा कर दीए Αलोड 189 ए कितना होता 19 होता फिर मिलस City 9 कितना होता इसोटा सितिते पाले किया क्प्रसी होगा तो फ्रेशल। फिर i है, i पर minus 1 करेंगे तो क्या आजागा, 8 पर क्या आता है, ठीक, yes कितना है, yes हमारा 19 है, 19 पर plus 1 करेंगे तो 20 आजागा, 20 पर क्या आजागा, 20 पर plus 1 करेंगे तो क्या आजागा, ठीक है, इसी तरह से e है, minus 1 करेंगे तो कितना आजागा, minus 1 करेंगे तो 5, 5 पर minus 1 करेंगे क्या जाएगा डी आ जाएगा देखें डबल टी डबल टी यस ओ यस एच टी यह हमारा किस आप्षन में दिया रहा यह हमारा बी पार्ट में दे रहा ठीक है समझ में आया की नहीं सारी चीजें बताईए समझ में आया की नहीं यह तो चीजें प्लस वन माइनस वन प्लस वन मा करके देख सकते हैं तो इसका भी पार्ट बिल्कुल सत्या जाएगा ठीक है ऐसे अगर आप नहीं करेंगे तो आप कैसे सीखेंगे आपको करना पड़ेगा यह सारी चीजें आवर आपको यह नंबरिंग जो है याद होनी चाहिए सब की ठीक है एक निश्चित भासा में यदि A N I M A L एनिमल को हम लोग क्या लिख सकते हैं देखिए A है फिर क्या है A है फिर N है ठीक है A N I I है फिर M है ठीक है I है फिर M है फिर A है फिर L है ठीक है फिर उसको क्या लिख रहे हैं O Z O Z फिर N H M Z ठीक है M Z लिख रहे है ठीक है अब आप इसकी बैलू देख लिए A क्या है 1 है ये कितना होता 26 होता ठीक है इस तरह से 14 होता ये कितना होता 15 होता ठीक देखे यहांस क्या माइनस ये क्या आरा माइनस 1 हो रहा है ये भी क्या आरा माइनस 1 हो रहा है कि नहीं 14 से प्लस 1 हो रहा है स्वारी स्वारी ये प्लस 1 हो रहा ठीक ते तेरह एक कितना ओर आवहाँ चाहोदा ठीक देखें आश्का ब्लस वान हो जाएगा एक और जागा वज़ए हम स्वह टिख इसी तरह से वन है यह मारा कितना था 12 यह एक इतना थाट तेरह ख़र प्लस वन जा रहा एक आवरा प्लस और अगला देख लिजेए फिर आई हमा होता, 19 होता, एक इतना होता, 5 होता, एक इतना होता, तीन होता, एक इतना होता, 20 होता है, ठीक, सब याद होनी चाहिए, अगर नहीं याद रहेंगे, तो करना बड़ा मुश्किल है, ठीक, नहीं कर पाएंगे, O, H, F, R, U, B, प्रैक्टिस कोई ट्रिक नहीं है, तो ऐसे रट याद हो जाएगा आप प्रैक्टिस करेंगे, कि आप 15 होता, 8 होता, 6 होता, 22 होता है, ये कितना होता, 2 होता, इस सारी चीज़्हें रटा जाएंगे, को बड़ा मैनिस वन ओर यहाँ याद कर प्लस वन हो जाएगा, ठीक, है, इसी तरह से इसपे देखिये, माइनस 11, 19 सी क्य या उन वरा खिक अब आगे वारी हो आप देखिए ए क्या हो गया yield हो गया फिर हमारा अगला की ई पी एच च और ये टीज गरें और टी एक कि एडिया हूता पांच और इसके बादें तो बारह खेंगे था-पांच जाएंगे तो कौन आएगार टीज़त Police फ्लास वन हो रहा था ठीक प्लस 11 अबराइब में से प्लस वन करें बारा थेली तो किया आजागा एक इतना हो घणा इए-ए-ई-इस पर देखें नो यहां किया प्लस वन करेंगे तो क्या जाएगा बी आजाएगा और इसमें माइनस वन करेंगे तो क्या जाएगा जी आजाएगा इसी तरह से इसमें माइनस वन हो रहा है इसमें प्लस वन करेंगे तो यहां प्लस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा यू हो जाएगा और इसमें पर माइनस इस तरह से question आपको करने पड़ेंगे, ठीक है, देखें, मैं सारी चीज़ें detail से यहां बता रहा हूँ, ठीक, बहुत ही बहतरीन class है, आप इसका start skin ले सकते हैं, ठीक, plus one, minus one, diagonally चला है, ठीक, कम से कम इसके question आएंगे, 3 से 4 question, 5 question से कम नहीं आएंगे, ठीक है, इस तरह के question जो W, P, S, W, P, S, L, ठीक, W, P, S, L, P, I, I, ठीक है, W, P, S, L, P, I, यहने, फिर M, M, F, H, 8, देखें किस तरह के कितने अच्छे level के question हैं, इन सभी को, फिर इसको क्या बना रहा है, देखें, A, बाले दे दिया, A, T, E, X, X, Q, I, V, V, O, बना रहा है, ठीक, मैं अब color change कर लूँगा, तो चीज़ें आपको समझ में आएंगे, ठीक है, इसका मान कितना होता है, आपको पता होना चीए, ठीक है, इसका कितना होता है, यह 19 होता है, यह कितना होता है, 15 होता है, यह कितना होता है, यह 12 होता है, यह कितना होता है, है कितना होता है फोर होता है ठीक ए लेटर कितने हैं दो चार एक पांच है कितने हैं दो चार पांच छे दो दो चार छे दो आट दस है ठीक इसका मतलब एक सी दो बन रहे हैं ठीक एक सी क्या बन रहा है दो लेकिन इसका मान देखिए कितना है इसका मान कितना होता बताई रहा होता है इसका कितना 6 है इसका 8 ठीक अब देखे क्या हो रहा है इसमें आप जब इसमें से दो चीजें बन रहा है एक मैंनेस 3 इस त Воले के लिए कर रहे हैं आप प्लस 4 कर रहे हैं और इचना इन दोनों केलिए भी कर रहे हैं प्लस 4 कर रहे हैं और मैंनेस ट्री कर रहे हैं देख लिए आप कर देखिए 4 में three करें तो बन होना जाएगा फॉर में प्लस फॉर करेंगे तो एट आ जाएगा ठीक इसी तरह से इसका क्या होता वन होता इसका क्या होता है ट्वन्टी होता इसका कितना होता इसका कितना होता है ट्वन्टी एक्स वाई जेट ट्वन्टी फॉर ट्वन्टी फॉर एक इतना हो जाएगा एक इसको प्लस प्लस फोर रहा होगा तो यहां पे क्या रहा होगा जल्दी बताइए फटाफट फट्राइच क्या रहा होगा प्लस फोर करनेपी इसका बनाइए इस पर भी प्लस 4 रहा होगा इस पर माइनस 3 रहा होगा इसी तरह से इसका जो प्लस 4 माइनस 3 प्लस 4 माइनस 3 प्लस 4 माइनस 3 बनाएंगे कौन बनेगा देखिए E में E में क्या करेंगे प्लस 4 करेंगे तो E आजाएगा कभी नहीं आएगा यानि W क्या होता, 23 होता, 23, 24, 25, 26, 27, यानि कि W आएगा, यहां पर क्या आजाएगा, पहला तो W आजाएगा, ठीक, फिर W क्या होता, 23 होता, फिर इसमें माइनस 3 करेंगे, तो क्या आजाएगा, 20 आजाएगा, ठीक, W आजाएगा, ठीक, W आजाएगा, ठीक, W आजाएगा, फ प्लस 4 करने का मतलब यहां T रहा होगा, T रहा होगा, तभी तो आप T में क्या प्लस 4 किया होगी, यानि कि 20 में प्लस 4 किया होगी, 24 आया होगा, और माइनस 3 किया होगी, तो कितना यहाँ रहा होगा, फिर यहां पर क्या रहा होगा, यह देखें कितना 2 है, 2 का मतलब यहाँ 9 तुल के लिएबल बहुत ही बढ़ी अगे लेबल मस्त आज बहुन जादा question नहीं हो पाएंगे लेकिन question आज की बहुत बहुत बहतरीन है जेदने भी मैंने कर आया ठीक आप करें एक भगार कर कि देखिए ठीक, अब क्या करा है, जेनी का भाई कैत, वनीश का पिता है, क्या करा है, जेनी का भाई, जेनी है, ठीक है, जेनी कोई है, ठीक है, जेनी है, इसका भाई क्या है, कैत, कैत है, ठीक है, इसका भाई क्या है, कैत है, ठीक है, यह क्या है, कैत है, प्लस रहेगा, कैत क्या है, जेन विल सैली का वेटा है ठीक छोड़ दीजे जिसकी इकलावती वेटी बहन पॉल से क्या है बिवाहीत है ठीक है कैथ ने सैली से ठीक 30 साल पहले बिवाह किया था ठीक कैथ क्या है कैथ की जो पतनी है वो कौन है सैली है ठीक है सैली जो है इसकी पतनी है ठीक है सैली क्या है इसकी पतनी है ठीक सैली क्या है इसकी पतनी है ठीक यहां देखें तीस साल पाले विवा किया था तो बिल का जैनी से क्या संबंद एक आ रहा ठीक अगे देखिए एक आ रहा है कि बिल बिल सैली का बेटा है बिल जो है वो सैली का बेटा है बिल क्या है सैली का बेटा ठीक है बिल जो है सैली का बेटा है बेटा का मतलब इसके पिता काउन होगे कैथ हो जाएंगे ठीक है कैथ हो जाएंगे तो बिल और जैनी की बेट जैनी क्या इसका जैनी जेनी का भाई जेनी का भाई वनीशा का पिता है जेनी का भाई कैथ वनीशा का पिता है तो आप बताइए अब कैसे संबंदी थे बिल का संबंद जेनी से कैसे है तो उसका क्या लगेगा भतीजा लगेगा जीजा या सालात ये तो नहीं लगेगा क्योंकि उसका भाई या भा question number 77 बताई आराम से कर लेगा होंगे question मेरे ख्याल से 77 क्या क्या रहा नीचे दिये गए question को पढ़ें A और C के संबंद नीचे दिये गए कतनों को पढ़ें और A का में A और B की बीच में संबंद क्या होगा इसको बताना है ठीक है A B का बेटा ओर B का बेटा है और C D की बेटी है, C क्या है, D की बेटी है, C क्या है, D की बेटी है, ठीक, C क्या है, D की बेटी है, उपरोक्त में से अतरिक्त जानकारी की आउसेक्ता होगी, बताए किस से अतरिक्त जानकारी की आउसेक्ता होगी, C क्या है, C जो है, O D की क्या है, C जो है, O D की क्या है, बेटी है, C जो है, ओ D की बेटी A, C का, A, C से बड़ा है ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, यहां से ऐसे कैसे हम कर लेंगे A, C से क्या है, बड़ा है, यह भी नहीं C, A से लंबा है, B पुरुस है और D महिला है B पुरुस है और D महिला है D, B की पतनी है, बताई D जो है, O, B की क्या है पतनी है, क्या है D जो है, O, B की पतनी है, ठीक, जब यह पतनी बनेगा, तभी तो होगा D, B की पतनी है, तो लास्ट वाली जानकारी अगर मिल जाएगी, तो हम क्या करेंगे कर ले जाएगे, ठीक है, लास्ट वाली जानकारी अपस में भाई भाई है, ठीक समझ में आया, लास्ट वाली जानकारी से हम निकाल सकते हैं, चलिए आगे चलते हैं, question number 78, ऐसे ऐसे question पूछे जाएंगे, अजे और बीजे भाई हैं, अजे और बीजे क्या हैं, भाई हैं, अजे को मैं A-C-D-0 नहीं में लिखी दे रहा हूं, तापके आपको दिक्कत ना हो, अजे और बीजे दोनों क्या है, भाई है, अजे और बीजे क्या है, भाई है, अजे और बीजे दोनों भाई है, निक दोनों का जेंडर क्या है, प्लस है, ठीक है, राम बीजे की पिता है, राम जो है, ओ क्या है, बीजे की पिता है, मैंने बना ठीक है प्रेमा राम की क्या है भान जी है ठीक है भान जी का मतलब कमला की वेटी होगी ठीक है किसकी वो क्या होगी क्या होगी बताईए प्रेमा जो है राम की भान जी है तो मतलब बेटी किसकी होगी बताईए बेटी हो क्या होगी कमला की इनकी वेटी होगी ठीक है अब कहां लिखे हैं बताईए अब मैं इसको इस साइड लिखता हूँ ठीक थोड़ा सा दिकत ना होता कि मैं यहां लिख द रहा हूँ कमला, ठीक है, यहां मैं लिख द रहा हूँ कमला इनकी क्या है, भान है, ठीक है, इनकी बेटी कौन है, इनकी बेटी प्रेमा है, ठीक है, और यह किसकी भांजी है, राम की भांजी, तभी तो राम की भांजी होगी, ठीक है, और सुभा कमला की ना नातिन है, सुभा क्या है, अब बताईए, सुभा, मतलब इसकी भी वेटी है, इसकी भी वेटी कौन है, कमला तभी तो नातिन होगी, सुभा है, ठीक है, कि नातिन है, तो अजय का सुभा से क्या संबंद है, जो अजय होगा, ए इसकी बहन लगेगी, प्रेमा इसकी क्या लगे बीजनी यह सुन्हर्ट गेगे लेकिन इक क्या है सुवह जो इसकी क्या लगेगी इसकी क्या लगेगी बताई भाई भाई तो लगएगा नहीं क्या मामा लगने का चांस पूंड है www. undergo Muammar भाई प्रेमा का भाई ममेरा होगा तो अज़े शुबा का क्या लगेगा मामा लगेगा सुखेष नाम की दो भाई है ठीक है नायक और कौन है एक सुकेश है, ठीक है, कौन है, सुकेश है, ठीक है, दो भाई है, दोनों भाई है, ठीक है, दोनों भाईयों की एक एक पुत्र है, इनकी एक लड़का इनके पास है, एक लड़का इनके पास है, ठीक है, एक पुत्र है, ठीक है, और एक एक क्या है, पुत्र है, एक पुत्र ह पुत्र होगा और इनके पास भी एक क्या होगी पुत्री होगी मैं यहां पूरा बना रहा हूँ ठीक है तो समझ में आना चाहिए आपको सारी चीज़ है ठीक एक पुत्र और उनके परिवार के बिशे में सेश जानकारी नीची दीगे अमर अमर मुनेश के बहनोई साला और अमर की मा के पती है ठीक माधव का माधव का एक क्या संयुक्त परिवार है उसके परिवार में नायक और सुकेस माधव एक माधव है जो है एक संयुक्त परिवार है दोनों का एक क्या है एक एक पुत्र और एक पुत्र हैं सुकेस और इनके द पत्नी होगी ठीक, दोनों लोगे पास क्या होगी, पत्नी होगी, ठीक है, माधा का एक सन्युक्त परिवार, ए माधा हो गए हमारे, उपर कौन होगे, माधा होगे, ठीक, माधा होगे, इनका सन्युक्त परिवार ए रहा, ठीक, सन्युक्त परिवार ए रहा, ठीक, इनके पुत मुनेश के बहनोई साला और अमल की पतनी है, अमल की मा के पती है, अमर मुनेश के बहनोई है, ठीक है, अमर क्या है, मुनेश के क्या है, बहनोई है, मतलब इसके बहन, यह कोई अमर है, ठीक है, अमर है, यह मान लेते हैं, इसमें मान लेते हैं, ठीक है, अमर क्या कर लेते हैं, इसमें मा लेते हैं इनका पुत्र अमर है ठीक है इनका अमर नायक का पुत्र कौन है अमर है ठीक है इनके बहनोई इनकी बहन का पुत्र बहन का पती है वो कौन है मुनेस है ठीक है मुनेस है ठीक है बहुत लंबा चौड़ा है मुनेस के बहनोई साला और और किसके हैं अमल की म इन्की मा का नाम की मा की हो जाएगी। ऑगे देखते हैं। मुनेश नायक के अभिवाहित पुत्र हैं, अब बताई, अमर मुनेश के बहनोई, अमर यहां होगा, मैंने गलती कर दिया, ठीक है, यह थोड़ा सा मिश्ट्रेंट हो गया, ठीक है, मुनेश, मुनेश यह होगा, यह मैंने इसको कैंसिल किया, ठीक है, इसको भी आप लोग कैंसिल कर दिजिए, और मैं कलर दूसरा चूच कर ले रहा हूँ, ताकि सब कटपीट जादा ना करना पड़े, ठीक है, यहां कर लिए मुनेश, ठीक है, क्या कर लिए, मुनेश, यहां क मा के मुनेश का सदिय नहीं वे बैश्डवी के पिता बिक्रम साच्छी साच्छी की सास सीमा के पूत्र है ठीक इतना लंबा चौड़ा है देख रहे हैं आप लोग अब बताईए बिक्रम बताईए फटाफट बिक्रम कौन हो गई यहां तो हो गया ठीक इस कोश्चन को बताईए लगा लेंगे अब लोग या नहीं लगेगा मुझे तो खुदी नहीं पल ले पड़ रहा है ठीक चलिए इस कोश्चन को छोड़ते हैं काफी लंबा है ठीक है और इस पेस भी नहीं है बहुत लंबा है यहां तक है ठीक है मैं इसे कभी और बताऊंगा आप लोगों को ठीक question number 80 बताईए question number 80 बताईए दिए गए बिकलपों में से जो अलग है उसे ग्याद करें पटापट बताईए यह देखिए क्या है 123 मैं थोड़ा सा इसको बड़ा करता हूँ और आपको यहां बता देता हूँ ठीक है यह क्या है 11 का work कर दीजिए 11 का work करेंगे प्लस क्या करेंगे 121 आ जाएगा प्लस 2 कर दीजिए ठीक है 9 के बाद फिर 7 का वर्ग कर दीजिए, प्लस 2 कर दीजिए, ठीक है, 7 के बाद फिर किसका करेंगे, बताइए, 7 के बाद किसका करेंगे, वर्ग, 5 का वर्ग कर दीजिए, प्लस 2 कर दीजिए, ठीक है, फिर 5 के बाद 3 का वर्ग कर दीजिए, प्लस 2 कर दीजिए, ठीक है, यही ह हमारा तेश क्या है गलत है ठीक है right answer क्या जबाएगा बीपार। चलिए लागल एक definition question no 80 क्या कर रहा है कि निमokay सवाल में से दो कथन दिये गए अऔर उनको पढ़के क्या करना सवाल को बताना ठीक है इनके बताना ठीक चलिए आगल के हैं देखिए क्या कर रहा है इनको पढ़ना और हमको लगाना है साथ लोग है A, B, C, D, E, F, G ठीक है और तीन कम्पनियां रहな है तो कम्पनी अहां लीजे ठीक है कम्पनी ठीक है कम्पनी कौन है ए है कौन कौन से है और पी है क्या है क्युंट uh eh एक रही है, ऑब देखिए इधर एक कमपणी होंगे, इधर का होगे ब्लेक्त है, इस द अदुनर में काम करने है, पूछाए, फिर जो या ना तो A के साथ काम कर रहा है और ना ही D के साथ, E क्या कर रहा है, ना तो A के साथ काम कर रहा है, ना ही D के साथ काम कर रहा है, तो ठीक, यह तो आपको बात दिमाग में फीट कर लेना, E कभी भी A और D के साथ नहीं आएगा, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, C और F एक साथ काम काम कर रहे है जी टी कार्याल फmade ऐ के साथ और अठी काम करते है ठीक है ए और दी इसमें दिमाग काम करते है थीक है तो बचे कौन कौन से बचा कौन से E और B क्या करेंगे एक साथ काम करेंगे और कंपणी कौन से होगी Q ठीक है Q अर्थास सभी कथन मिला करके दोनों कथन मिला करके हमें उत्तर देने के लिए परियाब्त है ठीक है कथन A और B मिल करके कथन ए और सेकेंड उपलब्द तथा सवाल का जवाब देने के लिए परियाप्थ ठीक, राइट अंसोर हमारा यही क्या हो जागा सही हो जागा, ठीक, समझ में आया, देखे इस तरह के कोश्चन लंबे-लंबे पूछे जाएंगे, यह हमारा हलके मिन को नहीं लेना, ठीक है, इस कथन चली, पूरो अनुमान वाला है, ठीक है, पूरो अनुमान वाला है, पढ़िए इसको हर रोज कथन दे दिया गया और पूरो अनुमान लगा नाम को, हर रोज अखबार पढ़ने की आदट डालें, ठीक है कोई दिया गया है ठीक है इसमें हर तुक अख़बार पढ़ना वर्तमान मुद्धों के बारे में जागरुकता को बहतर बनाना पढ़ने की आदत डाली जानी चाहिए बताई क्या राइट एंसर होगा तो पढ़ने की आदत डालें तो पढ़ने की आदत डाली जानी चाहिए इसके लिए है अकबार पढ़ना वर्तमान मुद्व ऐसा कुछ नहीं है ठीक है तो हमारा राइट अंसुर का जाएगा सेकेंड ड़क्या करेगा अनुमान सिर्फ इसके अंतर अंतर नहीं थे तो भी पा या गती क्लच तो गती हमारी क्या होती ये सभी इसके पार्ट है ठीक है क्या है ये सभी पार्ट है लेकिन गती क्या होती पार्ट नहीं होती ठीक है ठीक है चली आगे चलते है ये सभी क्या है गाड़ी के पार्ट है चली आगे बताई कोश्चन नंबर 84 बता दीजी 84 और 85 दो कुश्चन और करेंगे हम लोग ठीक है बदाया फटाफट ये क्या है इसका मान बदाया फटाफट ये कितना होता आठ होता है ये पांच होता है एक होता ये एंको जोड़ने पर कितना आ रहा है बताई इनको जोड़ने पर कितना आ रहा है 52 ठीक 52 ठीक क्या रहा 52 ठीक जब इसको जोड़ेंगे तो कितना रहा है 12 होता है मैं इधर कर दे रहा हूं थोड़ा सा ताकि आपको सारी चीजें समझ में आएं इधर कर लिजी इतने से मतलब है आपको तो मैं थोड़ा सा बड़ा कर दिया हूं यह होता 8 8 प्लस 5 प्लस 1 प्लस 18 प्लस कितना हो जाएगा प्लस कितना हो जाएगा बताई प्लस 20 हो जाएगा कितना हुआ हर्ट का बताई हर्ट का कितना गया यह जो हर्ट बना कितना है इसका हर्ट का हट का गया बावन ठीक है बावन आ गया ठीक है इसमें सरवाधी किसका है इसको दिखना लंग का देखिए लंग लंग क्या होता, बारा, और यह कितना हो जगा, 21, 14, 7, 19, कितना है, लंग का कितना है, 73 आ गया, इसको जोड़ेंगे, लंग के बाद लीवर का कितना आ रहा है, लीवर का जोड़ेंगे, लीवर का जोड़ेंगे, कितना आ जगा, लीवर का छांचाट आ रहा है, ठीक है, लीव बसका होग सारवाधिक द्लियों का यह किस्का अटेरियर रहा है पटा एसका राइट बताई आपको यह भी ऑपट ईसनए प्तिक आणजिक ने की इसको लगाएगा श्रेंख अलब czas बताई स्रिंखला जब ग्यांत करेंगे तो कितना जगा बताईए यह हमारा आ जाएगा एस एक्स आई आजएगा है एस एक्स आई जएगा दोनों को मैंने एंसर बता दिया आप कोशन के जरूर करेंगा ठीक ताच के लिए इतना आई वीडियो अच्छा लगा तो सेर करेंगा चैनल को सस्क्राइब